बिग बॉस के फैसले से पल्टागर का गेम, विनर्स के नाम पर लगने लगे अंदाजे दीपक के बाद इन दो खिलाडियों को दिखाया गया बाहर का रास्ता एक साथ हुए दो खिलाडी बाहर, कौन-कौन हुए वीकेंड का वार का शिकार, किसका हुआ पत्ता साफ अनिल कपुरोज से रियालिटी शो बिग बॉस ओटीटी थी से एक जटके में दो खिलाडियों को बाहर का रास्ता दिखा दिखा दिया गया है दीपक चौरस याक एविक्षन के बाद माना जा रहा था कि हाल फिलाल में शायद को एविक्षन नहीं होगा लेकिन बिग बॉस से भेर एक बार गेम पलट दिया है जाहिर तोर पर इस गेम का लेवल अब और भी ज्यादा टफ हो जाएगा बिग बॉस से जुड़ी खबरें साजा करने वाला सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म दखबरी ने पोस्ट करके बताया है कि बिग बॉस के दो बड़े खिलाड़ी वीकेंड के वार का शिकार हो गए है रियालेटी शो बिग बॉस ओटीटी सीजन 3 में वाइल कार्ड एंट्री बन कर आया अदनान श्रेक और लगातर पफ़मेंसिस को लेकर सवालों के गेरे में बनी हुई सना सुल्तान एविक्ट हो गई है लव कटारी और एलवी श्यादव के कटर दुश्मन मानने जाने वाले अदनान श्रेक जब घर में आये तो माना गया था कि जबरदस्त आक्शन देखने को मिलेगा हाला कि लव कटार यह से कुछ गिने चुने जबानी जगडों के बाद दोनों की दोस्ती हो गई और ज्यादातर वक्त दोनों साथ में वक्त बिताते नजर आने लगे अदनान श्रेक ने बातें भी की तो वो ज्यादातर बाहर की बाते होती थी जिनके लिए अदनान को बिग बॉस से डांट भी पड़ी जहां एक तरफ अदनान शेक एंट्री के बाद से लेकर अभी तक दर्शकों को कुछ खास कॉंटेंट दे नहीं पाए वहीं दूसरी तरफ सना सुल्तान भी गर के बीतर फुस्की बॉम भी नजर आई वीकेंड का वार में सना सुल्तान खान को पहले भी कई बार अडिल कपूर से लतार पड़ चुकी है लेकिन उनका वही रविया लगातार चला आ रहा था बात कर एविक्षन पर पब्लिक के रेक्शन की तो एक सोशल मीडिया यूजर ने कमेंट सेक्शन में लिखा अधनान तो बार वाला था फिर भी भगा दिया